Hello students, welcome to my YouTube channel. आज मैं physics का एक बहुत important topic लेकर आया हूँ आपके बीच में. Topic का नाम है, levers and their types. हम लोग जब भी lever की बात करते हैं, तो तीन तरह की lever हम लोग स्था हमेशा से पढ़ते आए हैं. Lever of first class, Lever of second class and Lever of third class. तो आज इनहीं levers को हम shortcut में आपको बहुत ही जल्दी में आपको बताएंगे जिससे कि आपको levers सारे समझ में आ जाएं और सबके examples भी समझ में आ जाएं. जब भी levers and their types की बात करेंगे, तो हम start करेंगे lever of first class से. और इससे पहले तीन चीज़े बहुत important होती हैं. वो होती हैं, अलग में लिख दे रहा हूँ, effort, load, fulcrum. यही तीनो चीज़े आपस में change होती हैं, जिससे कि lever के class बदलते रहते हैं. तो हमें mind में यह चीज़े रखनी होंगे कि effort, load और fulcrum है क्या. तो यह हम लोग बारी बारी से सारे levers को देखेंगे, और उसमें इनकी different positions को समझेंगे. तो सबसे पहले हम लोग start करते हैं, lever of first class. lever of first class जो होता है, उसमें जो fulcrum होता है, वो load और effort के बीच में होता है. फulcrum in between load and effort. यहाँ पर कहीं आपका fulcrum होगा. example अगर इसके कहें, तो Caesar, Caesar एक बहुती easy आपका example है. अगर हम Caesar का example के दौर पर देखें, कुछ Caesar इस तरीके से होती है. तो fulcrum बीच में है, यह आपका fulcrum हो गया, यह कोई भी object हो गया, जिसको आप कट करने जा रहे हैं, इस तरीके से, यह आपका load हो जाएगा, और इसके बाद आपका, यह आपकी force हो गई, यह effort कह लिजे, और यह आपका बीच में हो गया, fulcrum, यानि fulcrum is in between effort and load. example, Caesar, best example है, Caesar as a example, lever of first class यह है, अब हम लोग move करते हैं, lever of second class, lever of second class में जो load होता है, load जो है, fulcrum और effort के बीच में बैठा होता है, यानि effort आपका अलग किनारे होगा, fulcrum आपका और बीच में होगा आपका load, nut cracker इसका example, nut cracker कैसे, example देख लेता है, nut cracker कुछ ऐसे होता है, यह आपका nut है, यह आपका हो गया fulcrum, जो joint करता है, यह आपका fulcrum हो गया, यह आपका load हो गया, और force कहां लगा रहे हैं, effort कहां लगा रहे हैं, यह हो गया आपका effort, यानि, load is between the effort and the fulcrum, nutcracker इसका example हो गया, आप देखते हैं, lever of third class, lever of third class में क्या होता है, effort जो होता है, बीच में होता है, load आपका एक end पर होता है, एक end पर आपका fulcrum होता है, example, tongue, steppler, tongues पर हम लोग इसका example देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि इसकी positions के act है, यानि, चिम्टा, चिम्टा कुछ इस तरीके से होता है, ऐसे, यह आपका chimtा होता है, यह आपका हो गया fulcrum, यह portion, effort आपका, यह हो गया आपका, यह effort बीच में है यह effort होगे आपका और load आपका जो भी इस portion में आप जिस चीज को भी पकड़ रहे हैं यह आपका होगे load इस तरीके से सारे lever of first class, lever of second class और lever of third class हमारा complete होता है lever of first class का best example Caesar है lever of second class का best example nutcracker है और lever of third class का best example tunges है यह इसमें आप stapler भी लिख सकते हैं तो आज हमने types of lever देखें तो आज के लिए students पस इतना ही बहुत जल्द एक नई वीडियो के भी लेकर हम आपके बीच में फिर आएंगे तब तक के लिए thank you